हेलो बच्चा party, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं कि आप लोगों का मैराथन जो कि रिवीजन होने वाला है बेसिकली वो किस प्रकार से चलने वाला है और मैं कौन से कौन से सब्जेक्ट्स के आपके रिवीजन या फिर मैराथन अब आगे लेने वाला हूं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या चीज़ें ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है इस बारे में एक बार बात जरूर करना चाहूँगा। आपको पता है मैंने पार्टनरशिप का पूरा रिवीजन आपके लिए अपलोड कर दिया है, पूरा रिवीजन थ्रू आउट। आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता दो, कमेंट करके मुझे भी अच्छा लगता है अगर आप बताते हो तो। तो पार्टनरशिप के अंदर बच्चों मैंने पूरा रिवीजन कराया। इसके साथ में आपने देखा होगा एक एडिशनल चीज़ मैंने बहुत अच्छी कराई और वो है पीवाईक्यू। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी थे 2016 और 22 अटेम्प्ट के, वो मैंने सारे ही सॉल्व कराए उस सेशन के अंदर। इससे एक एडवांटेज क्या हुआ, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ दो सोर्सेज आपके प्राइमरी सोर्सेज है एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। एक होता है आपका मॉड्यूल जो कि इंस्टीट्यूट के द्वारा आपको स्टडी मटेरियल मिलता है वो, और दूसरा होता है आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, वो भी इंस्टीट्यूट के द्वारा ही ऑब्वियसली दिए गए। तो ये दो चीज़ें प्राइमरी सोर्सेज होती है। फिर उसके बाद आप एमटीपी आरटीपी एक्स्ट्रा सॉल्विंग आप कर सकते हो, सीए मॉड्यूल के क्वेश्चंस भी कर सकते हो if you want to do extra practice. बाकी ये दोनों चीज़ें तो आपके प्राइमरी सोर्स की तरह माने जाते हैं एग्जाम में प्रिपरेशन करने के लिए, तो वो चीज़ें मैंने आपको कराई। दूसरा मैंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपको कराया जो कि ग्रुप वन के अंदर फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर है, और उसका मैंने आपको लेक्चर अपलोड कर दिया। उसके अंदर भी मैंने सारे क्वेश्चंस आपके कराए मॉड्यूल के, और इसके अलावा मैंने आपको सारे ही क्वेश्चन एक्स्ट्रा वाले जो भी थे पीवाईक्यू और सब कुछ इंक्लूड करके वो भी सॉल्व कराया उसके अंदर, ठीक है। मैंने इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जिसको हम इंडियाज बोलते हैं, जो कि आपका ग्रुप टू है, उसका भी मैंने पूरा लेक्चर आपका अपलोड कर दिया है, तो वो भी आप जाके देख सकते हो। तो ये तीन चीज़ें मैंने अभी तक के लिए आपके लिए अपलोड कर दी है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो पार्टनरशिप में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है बच्चों को, रिवीजन अच्छे से कर नहीं पाते, तो वो पंद्रह बीस मार्क्स का जो एरिया है वो ग्रे एरिया हो जाता है उनके लिए, वहां पर वो परफॉर्म नहीं कर पाते। तो वो चीज़ के लिए आपको पंद्रह बीस मार्क्स दिलाएगा ये एक अकेला लेक्चर, पंद्रह बीस मार्क्स। और एएस आपको पता है दस से पंद्रह मार्क्स का आएगा, तो वो भी आपको दस से पंद्रह मार्क्स एएस और इंड एएस दिलाएंगे यहाँ पर। तो ये अच्छे खासे एटी ट्वेंटी प्रिंसिपल का ध्यान में रखते हुए मैं आप लोग के लिए लेक्चर्स अपलोड कर रहा हूँ। अब इसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरा नेक्स्ट प्लानिंग है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट आप हार्डली फोर टू फाइव डेज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, चार से पाँच दिन के अंदर समवेयर अराउंड बीस इक्कीस तारीख तक आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मैं यहाँ पर वीडियो अपलोड कर दूंगा, जहां पर ये एक रिवीजन है सेशन फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। इसके साथ में आपको पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा उसी लेक्चर के अंदर। तो पीवाईक्यू सारे कराऊंगा, 77 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं 2016 और 2022 सिलेबस पूरा मिला के एक एक पीवाईक्यू कवर है, टेंशन मत लो, कुछ भी स्किप्ड नहीं है, नथिंग स्किप्ड, पूरा कवर है। और वो भी मैं आपको ये भी बता दूं टॉपिक वाइज करवाऊंगा। ओ my God भैया इतनी एनालिसिस की आपने? यस बेटा इतनी एनालिसिस की है मैंने आपके लिए, टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चन आपको कराऊंगा, तो don't worry about it. तो आप एक ट्रेंड भी देख पाओगे कि एफएम के अंदर कौन से कौन से चैप्टर के क्वेश्चंस आ रहे हैं जो आप बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते हो, ये मैं कराऊंगा। उसके बाद मेरी प्लानिंग है मैनेजमेंट अकाउंटिंग मैं आपके लिए लेके आऊंगा। अगेन यहाँ पर मैं आपको सारे पीवाईक्यूज कराऊंगा। Again this is going to be topic wise for you. And again बच्चों एमए के अंदर एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि जो नए चैप्टर्स ऐड हुए एमए के अंदर, डिविजनल परफॉर्मेंस मेजरमेंट वगैरह, ये वाले चैप्टर्स मैं करवाऊंगा आपको बहुत ईजी तरीके से।
बच्चों को ये नहीं समझ में आता लॉग कैसे करें, भैया लॉग यूज हो रहा है ना एमए के अंदर, तो लॉग कैसे करें। तो मैं लॉग के ट्रिक के साथ आपको क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी इस एरिया में मार्क्स फैच करने के लिए, ठीक है। जिसको आप एकदम रेड एरिया बना देते हो, एकदम डेंजर जोन बना देते हो, तो उस डेंजर जोन से बाहर निकाल दूंगा मैं ये लॉग वाली ट्रिक आपको बता के, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है एमए के अंदर। और finally corporate accounts, corporate accounts इसका मैं आपके लिए रिवीजन लेके आऊँगा, ठीक है। रिवीजन विद क्वेश्चन अगेन यहाँ पर भी आपको मैं करवाऊंगा। कॉर्पोरेट अकाउंट्स में ये नहीं बोल सकता कि मैं सारे पीवाईक्यू करा पाऊंगा, क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं कॉर्पोरेट अकाउंट्स में। मतलब अगर आप देखोगे शेड्यूल थ्री के बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, आपके शेयर कैपिटल के क्वेश्चंस होते हैं, तो मैं कराऊंगा अच्छे खासे क्वेश्चन, हर टॉपिक से एक एक क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा, पर सारे पीवाईक्यूज कराऊंगा कि नहीं उसकी कोई गारंटी नहीं। और दूसरी बात, क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा ही रिपीटेड होते हैं कॉर्पोरेट अकाउंट्स में, सेम सेम क्वेश्चन एक एक लाइन चेंज करके आता है, तो वो एक लाइन चेंज होने के कारण सारे पीवाईक्यूज कराना वर्थ इट नहीं होता है, समझ रहे हो ना, रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एग्जाम के पहले आपका ये तीन चीजें तो डन डना डन हो जाएगी। अब जो बच्चे बोल रहे हैं भैया ग्रुप वन का कॉस्ट अकाउंटिंग और फाइनेंशियल अकाउंटिंग की भी बात कर लो, तो बच्चों फाइनेंशियल अकाउंटिंग का भी मैंने 2022 सिलेबस के अंदर लेटेस्ट रिवीजन जो लिया था वो सारे अपलोडेड है फाइनेंशियल अकाउंटिंग के रिवीजन सीरीज में, जहां मैंने insurance claim, loss of stock, loss of profit कराया है, जहां पर मैंने हायर परचेस कराया, ब्रांच अकाउंट्स कराया, डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कराया है, सारे मेजर चैप्टर्स वहां पर कवर्ड हैं, तो वो आप जाके देख सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मुझे अभी अभी रिवीजन करना है तो तुरंत तुरंत आप जाके देख सकते हो। इसके अलावा मैंने मॉड्यूल के क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी उन लेक्चर्स में करवाए हैं, तो वो आप जाके देख सकते हो। चैनल में सीधा सर्च करो फाइनेंशियल अकाउंटिंग न्यू सिलेबस का रिवीजन, तो आपको वहां पर मिल जाएगा। कॉस्ट अकाउंटिंग में अगेन मैंने स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, मार्जिनल कॉस्टिंग, आपका budget and budgetary control, contract costing, process costing, job and batch costing, cost sheet, ये सब के रिवीजन करवा के रखे, मटेरियल, लेबर, ओवरहेड्स, तो वो भी आप जाके देख सकते हो। एज इट इज एप्लीकेबल है, कॉस्टिंग में चेंजेस कहाँ हुए हैं न्यू सिलेबस के अंदर, ये भी तो समझो, कॉस्ट अकाउंटिंग में न्यू सिलेबस के अंदर चेंजेस हुए नहीं है, तो वो आप जाके देख सकते हो। इसके अलावा मैं एक और चीज करूंगा, एग्जाम के वन डे बिफोर रिवीजन के लिए आपके लिए ना एक पूरा कंपाइलेशन बना के एक वीडियो डाल दूंगा। सिंगल वीडियो के अंदर कंप्लीट कंपाइलेशन होगा, जहां पर अगर मेरे को कुछ नई चीजें ऐड करनी होगी तो मैं रिकॉर्ड करके उसे ऐड कर दूंगा। एडिट तो मैं कर लेता हूँ वीडियो, तो मैं रिकॉर्ड करके उसमें ऐड कर दूंगा। कुछ चीजें हटानी होगी तो मैं वहां से हटा भी दूंगा। तो डेफिनेटली आपके वन डे बिफोर एग्जाम के लिए इतना काम मैं जरूर कर सकता हूँ कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग आपके एग्जाम के पहले पहले मैं वन डे बिफोर टाइप का वीडियो, एक लंबा वीडियो जो कि आठ दस घंटे का होता है, जो आप आराम से स्पीड बढ़ा के सात आठ घंटे में कवर करके फुल रिवीजन कर सकते हो, क्योंकि वन डे में हम कैसे चीजों को मैनेज करें समझ नहीं आता, तो एक हेल्पिंग हैंड मिल जाए तो बहुत अच्छी बात हो जाती है। जिन बच्चों को जरूरत है उन बच्चों की बात करो, जो खुद कर लेते हैं उसकी तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो वो मैं जरूर बना के डाल दूंगा। बाकी फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग के जो भी वीडियो चैनल में अवेलेबल है उसका आप हेल्प ले सकते हो। और डेफिनेटली अगर कोई वीडियो आपको नहीं समझ में आ रही है, नहीं मिल रही है, आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो, तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा आपके कमेंट में रिप्लाई करके। बाकी आप सर्च करोगे तो आपको मिल ही जाएगी। और इसके अलावा अब आपको कोई वीडियो चाहिए तो आप मेरे को बता सकते हो। और इसमें आप law, D T, I D T, O M S M की वीडियोस मेरे से मत मांगना, क्योंकि मैं ये सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ाता हूँ। तो मेरा ना ये एरिया है और ना मैं इसे पढ़ाता हूँ और ना मैं पढ़ा सकता हूँ, ठीक है। जितना उन्हें कोर्स टीचर्स पढ़ा सकते हैं वैसा मैं नहीं पढ़ा सकता डेफिनेटली, ठीक है। तो एफ एम, एम ए और कॉर्पोरेट अकाउंट्स, ये आपका आने वाला है। आप समझो हर वीडियो पाँच पाँच दिन के गैप में आएगा, तो एफ एम अब, अब से चार पाँच दिन के बाद आ जाएगा, फिर एम ए आ जाएगा चार पाँच दिन के बाद, और फिर कॉर्पोरेट अकाउंट्स आ जाएगा। भैया ऐसा चार पाँच दिन का गैप क्यों? क्योंकि बेटा अभी मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग मोड में हूँ, काम रहता है, तो इस वजह से कभी इधर कभी उधर चलता रहता है, तो इस वजह से मैं एक कंसिस्टेंट रिकॉर्डिंग दस पंद्रह घंटे की कर नहीं पाता हूँ। दूसरी बात ये कि दस घंटे का लेक्चर होता है तो उसके पीछे बेटा तीन चार पाँच दिन की मेहनत होती है। आपको पता नहीं है पार्टनरशिप का, वो एक वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए मैं चार दिन तक कंटिन्यूअस मेहनत किया था, तब जाके वो एक वीडियो रिकॉर्ड हुआ था। इतनी एनालिसिस लगती है तब जाके एक वीडियो परफेक्टली रिकॉर्ड हो पाता है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी तो एफएम का मेरा मोर और लेस चीज़ें प्रिपेयर्ड है, मेरे को रिकॉर्डिंग स्टार्ट करनी है अब एफएम की, तो एफएम की रिकॉर्डिंग हो जाएगी जब मेरी चार पाँच दिन में, आई विल, आई विल अपलोड. फिर देन एम ए मैं लगूंगा, एम ए का काम मैं खत्म करूंगा चार पाँच दिन में, फिर corporate accounts, then corporate accounts, तो इस सीक्वेंस में चीज़ें चलेगी। ओके, तो आपके साइड से जो कुछ डाउट होगा कि रिवीजन वीडियो आएगी कि नहीं आएगी और आएगी तो कब आएगी, तो वो आपको एक अब एक आइडिया मिल चुका है कि कब तक आएगी, तो इसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्लानिंग कर सकते हो। ठीक है, बाकी अपने साइड से रिवीजन करते रहो, और किसी चीज़ की ज़रूरत है, कोई वीडियो की ज़रूरत है, किसी गाइडेंस की ज़रूरत है, तो आप कमेंट सेक्शन मेरे को बताओ, तो मैं उसके ऊपर आपको वीडियो बना के ज़रूर से गाइड कर दूंगा। कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, आपके बड़े भैया आपके साथ हैं। ठीक है, एग्जाम हमको अच्छे से निकालना है जून में। ठीक है, बहुत अच्छे से अटेम्प्ट आपको देना है, कॉन्फिडेंटली जाके देना है, प्रैक्टिस अच्छे से करनी है और अपनी स्ट्रैटेजी अच्छी रखनी है, तब आप आराम एग्जाम आराम से निकाल लोगे। अदरवाइज कोई भी अगर आप इस टाइम पे गलती करोगे, कुछ उल्टा पुल्टा खाओगे, अपनी तबीयत खराब कर लोगे, अच्छे से सोओगे नहीं, अपने दिमाग को रेस्ट नहीं दोगे, फिर कैसे एग्जाम निकालोगे? तो last one month is very very crucial बच्चों। अब लास्ट वन मंथ भी नहीं बचा है as far as I know. अभी देखो पंद्रह दिन बचे हैं इस महीने के और अगले महीने का दस दिन, तो पच्चीस दिन बचा है, एक महीने का भी टाइम नहीं है, तो इसको इफेक्टिवली यूटिलाइज करो। ठीक है, तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.